हम में से कुछ लोगों को मीठा बहुत पसंद होता है, लेकिन मीठा सेहत के लिए भी तो बहुत हानिकारक होता है। हम ये जानते हैं, लेकिन फिर भी मीठा खाने से खुद को रोक नहीं पाते। लेकिन मीठा खाना हमारी सेहत के लिए एक या दो नहीं बल्कि कई बीमारियों की वजह बनता है। नमस्कार, आप देख रहे हैं The Nagari News की खास पेशकश सेहतनामा। मैं हूं शेख जूही। मीठा खाना गलत नहीं है, लेकिन ज्यादा मीठा आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है। इससे आपके लिए कई स्वास्थ्य समस्या खड़ी हो सकती है। लोग चीनी खाने को डायबिटीज से कनेक्ट करते हैं, पर इसको खाने से केवल डायबिटीज ही नहीं बल्कि हार्ट हेल्थ के लिए भी खतरा है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ health के अनुसार आपको चीनी का अधिक सेवन रोकना है, जिसका ये मतलब नहीं है कि बस आप मिठाई खाना रोक दें, बल्कि जिस जिस तरह से शरीर में Sugar जा रही है उन सभी पर नजर रखना होगा। जैसे कि Sugar सिरप से बने शेक, कहीं सॉस में भी Sugar शामिल होता है, कैंडी और चॉकलेट। ज्यादा चीनी का सेवन आपको किस तरह से नुकसान पहुंचा सकता है, चलिए आपको तफसील से बताते हैं। ज्यादा चीनी का सेवन इंसुलिन सेंसिटिविटी को कम करके ब्लड Sugar लेवल को बढ़ा सकता है, जिससे डायबिटीज का खतरा बढ़ जाता है। हाई डायबिटीज के साथ आपके शरीर के लिए और कई रिस्क बढ़ जाते हैं, जैसे कि हाई ब्लड प्रेशर और स्ट्रोक का खतरा, जो दुनिया भर में मौत का सबसे बड़ा कारण है। चीनी में ज्यादा मात्रा में कैलोरी होती है, जिससे ज्यादा खाने से आपका वजन बढ़ सकता है, जिसके कारण हार्ट हेल्थ भी प्रभावित होती है। इसलिए मोटापे के शिकार लोगों में हार्ट अटैक के केस ज्यादा देखने को मिलते हैं। शरीर में चीनी की ज्यादा मात्रा जाने से इन्फ्लेमेशन पैदा होता है। ऐसा इसलिए क्योंकि चीनी का सेवन इंसुलिन रेजिस्टेंस को बढ़ाता है। ऐसी और खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News की खास पेशकश सेहतनामा।